नमश्कार आप देख रहे हैं Headlines 24 समच्छार चैनल आगे रुख करते हैं आज की खबरों कियों प्रकार 52 करोड रुपे एप राज सिक्योरिटी के द्वारा आज दिनांग तक जमा नहीं कराए गए जिसके शिकायत पुलिस अदिक्षवक जी को करने की करण करमचारी नेताओ पर शिकायत को वापस लिये जाने के लिए दबाव बनाया जा रहा है जिसके चलते नगर निगम आयुक्त हर्शिसिंग के द्वारा विश्नुदत चर्मा की पदोननती को पहले रोका गया फिर डिमोशन करते वे ट्रांसफर फायर ब्रिगेट में किया गया उनके साथ में स्वेम सेवक अधिकारी करमचारी संग बदबरदेश के प्रदेश जिसकी कॉल डिटेल एवं रिकॉर्डिंग के अरुसार कारियाले अदिक्षक के द्वारा बताया गया है कि एपिया आयुक्त के खिलाफ एफ आयार करवाने के लिए आवेदन दिया गया था जिसकी कारण आपका ट्रांसफर एवं पदोनती रोकी गई है जबकि मोधी जी रहे हैं कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा उनके सपने को साकार करने के कारण संगटन के बदादिकारियों को प्रतारिक किया जा रहा है तुने उनकी फाइयर कटाईए ना वहां से वहां से तारवाई करें इसके खिलाब अच्छा अच्छा इतने परोल रुपईया को डाला हो गया तो इपीए कमिशन ने के खिलाब कारवाई करों अधूैने कमने उनके ऊपर श्रू कर दिया ना वहां से ओर्या है और ह अब जो भी तो निकल यह ना कि नहीं निकला ना पता नहीं मुझाए आप अब यह नहीं बताया तो कौंसर के बताया नहीं तरमचारी बास नहीं करें नहीं तो दिमोशन होए आप है तो यह सारे जो वेटे हुए इनका डिमोशन नहीं करोगे शबका करेंगे जिन्सा मत करोगे ठीक है जिन्सा मत रहा है ऐसी खबरों में बने रहने के लिए हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए